हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे आर के वाई टेक्निक चैनल पर। आज की इस वीडियो की टॉपिक होने वाली आगामी खेल प्रतियोगिता 2023, जो कि आने वाले सभी कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिएगा। यह टॉपिक्स आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, फीफा महिला विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों फीफा महिला विश्व कप 2023 का आयोजन जो हुआ है वह आपका ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड यानी इन दोनों जगहों पे हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है इसके, फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 की विजेता टीम जो रही है वह स्पेन की रही है। संस्करण जो था वह आपका नौवां संस्करण था। शुभंकर जो थे इसके तजुनी जी थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है वह आपका बुडापेस्ट हंगरी में हुआ है। आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। इसका जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं तो दोस्तों पदक तालिका में पहला स्थान जो था वह अमेरिका में था, जो कुल पदक जो था उनतीस पदक था, जिसमें बारह जी, अट्ठारह, एट एस और नौ भी था। भारत का जो स्थान था वह अठारहवां स्थान था। इन्होंने क्या किया था, एक स्वर्ण पदक जीता था, जो थे आपके नीरज चोपड़ा जी थे। संस्करण की बात कर लें तो आपका उन्नीसवां संस्करण था। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2025 जो है टोक्यो जापान में खेला जाएगा, सभी लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन है दोस्तों, आईसीसी पुरुष एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन देश करेगा? तो दोस्तों इसकी मेजबानी जो देश करेगा वह देश आपका कौन सा है? वह देश आपका भारत है, याद रख लीजिएगा। आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत। इसका जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं दोस्तों, इसके संस्करण जो था यह तेरहवां संस्करण था। शुभंकर जो थे इसके क्रिप्टो वर्ष था, आप याद रखिएगा। और चौदहवां आईसीसी पुरुष ओडीआई क्रिकेट विश्व 2027 दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और जो है नामीबिया में खेला जाएगा। और पंद्रहवां आईसीसी पुरुष ओडीआई क्रिकेट विश्व कप 2031 भारत और बांग्लादेश में खेला जाएगा, याद रखिएगा सभी लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, एशियाई खेल जो है 2023 कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो दोस्तों एशियाई खेल 2023 जो आयोजित किए जाएंगे वह आपके कहाँ पर किए जाएंगे? वह हांग हांगझोउ चीन में किए जाएंगे, याद रखिएगा आप लोग। इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है इसके संस्करण जो था ये उन्नीसवां संस्करण था। शुभंकर जो जो थे इसके द स्मार्ट ट्रिपल जी थे। और बीसवें एशियाई खेल 2026 जो है वो जापान में खेले जाएंगे। तो सभी लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसकी पीडीएफ के लिए आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, जहां से आप लोग इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आर के वाई टेक्निक चैनल को टेलीग्राम पे सर्च करिएगा, आप लोगों को वहां से जुड़ने के लिए लिंक मिल जाएगी या आप लोग वहां से सर्च कर सकते हैं।
चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा, विशेष ओलंपिक विश्व ग्रीष्मकालीन खेल 2023 कहाँ आयोजित हुए हैं? तो दोस्तों ये जो आयोजित हुए हैं वह आपकी बर्लिन जर्मनी में आयोजित हुए हैं, याद रखिएगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन है दोस्तों, फीफा अंडर 17 विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो दोस्तों फीफा अंडर 17 विश्व कप 2023 की मेजबानी जो देश करने वाला है वह देश आपका इंडोनेशिया है, याद रखिएगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन आपका, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? दोस्तों सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी जो करने वाला राज्य है वह राज्य आपका कौन सा है? वह राज्य आपका गोवा है, याद रखिएगा सभी लोग। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग स्टार मार्क जरूर लगाइएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है आपका ये फेरिस पेरिस फ्रांस में फ्रांस में हुआ है। आप लोग इस क्वेश्चन को भी स्टार मार्क जरूर लगाइएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सभी, जितने भी क्वेश्चंस आपको दिए जा रहे हैं सारे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट्स हैं और सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट्स हैं आप सभी को स्टार मार्क लगवा दिए जाएंगे। देखिए इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो दोस्तों इसके शुभंकर जो थे वह आपके थे मोगा, और भारत में राष्ट्रीय खेलों का आयोजन जो है भारतीय ओलंपिक संघ के द्वारा किया जाता है, याद रखिएगा, भारतीय ओलंपिक संघ के द्वारा किया जाता है। क्वेश्चन है दोस्तों, एशियन पुरुष हॉकी चैंपियन जो है ट्रॉफी चैंपियंस ट्रॉफी 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? तो दोस्तों इसकी मेजबानी जिस देश ने की है वह देश आपका भारत है, भारत के चेन्नई में हुआ है इसकी मेजबानी। चलिए क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी का, 2023 में एशियाई एशिया के सबसे पुराने फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो दोस्तों इसका आयोजन जिस शहर में किया जा रहा है वह शहर आपका कोलकाता, गुवाहाटी, शिलांग, ये तीनों हैं, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो करेक्ट होने वाला है वह आपका डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा, 2023 में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स KIUG 2023 की मेजबानी किस राज्य ने की है? तो दोस्तों इसकी KIUG की मेजबानी जिस राज्य ने की वह राज्य आपका कौन सा है? वह राज्य आपका उत्तर प्रदेश है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर दें तो पदक तालिका में जो पहला स्थान था वह पंजाब यूनिवर्सिटी का था, उसके शुभंकर जो थे वह जीतू थे। दूसरा संस्करण 2021 जो है बेंगलुरु कर्नाटक में खेला गया था और पहला स्थान जो था वह जैन यूनिवर्सिटी का था। और पहला संस्करण जो खेला गया 2020 में खेला गया जो भुवनेश्वर उड़ीसा में खेला गया, तो वह पहला स्थान जो था आपका पंजाब यूनिवर्सिटी का पहला स्थान था, सभी लोग याद रखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको बताए जा रहे हैं तो आप लोग याद रखिएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा, फीफा you twenty football विश्व कप 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? दोस्तों इसकी मेजबानी जिस देश ने की है वह देश आपका अर्जेंटीना है, याद रखिएगा सभी लोग, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो इसका जो विजेता रहा है उरुग्वे थे। और संस्करण की बात कर ले तो ये तेईसवां संस्करण था, याद रखिएगा तेईसवां संस्करण था। बाईसवां संस्करण 2019 में पोलैंड और पोलैंड में खेला गया था। विजेता जो था वही यूक्रेन था, याद रखिएगा सभी लोग। क्वेश्चन है, शीतकालीन ओलंपिक खेल 2026 कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो दोस्तों ये जो आयोजित किए जाएंगे ये मिलान और कोर्टिना में किए जाएंगे, जो कि इटली में स्थित है, सभी लोग याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं जो इसमें वह संस्करण जो था वह पच्चीसवां संस्करण था। चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक 2022 की जो बीजिंग में चीन पदक तालिका में पहला स्थान जो था वह नॉर्वे का था, जिसमें उन्होंने जो है दोस्तों आपका स्थान था। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा। 2023 में एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन जो हुआ है वह कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन कहाँ हुआ है आप सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर जरूर करते जाएंगे। तो दोस्तों इसका आयोजन आप सभी को बता दिया जाए यह आपका बैंकॉक में किया गया है, याद रखिएगा सभी लोग। कहाँ पर किया गया है? बैंकॉक में किया गया है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो दोस्तों भारत का जो है स्थान जो था इनमें तीसरा था, जिसमें 27 पदक जीते थे, जिसमें 6 स्वर्ण पदक और 12 रजत पदक थे और 9 कांस्य के पदक थे। और तालिका में पहला स्थान जो था वह जापान का, जिसने क्या किया था कुल पदक जीता था सैंतीस पदक, जिसमें 16 जी यानी 16 गोल्ड था, 11 सिल्वर था और जो आपका ये 10 ब्रॉन्ज के थे। और संस्करण की बात कर लें तो तेईस पच्चीसवां संस्करण था, जिसका शुभंकर जो थे भगवान हनुमान जी थे, याद रखिएगा। क्वेश्चन है दोस्तों आपका टेनिस टूर्नामेंट जो है विंबलडन ओपन 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है आप सभी को बता दिया जाए वह आपका लंदन इंग्लैंड में हुआ है, याद रखिएगा। फीफा क्लब विश्व कप 2023 में की मेजबानी जो है किस देश ने की है? तो दोस्तों इसकी मेजबानी जिस देश ने की है वह आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, मोरक्को, याद रखिएगा सभी लोग मोरक्को। स्टार मार्क जरूर आप लोग लगा लीजिएगा। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें इसमें तो दोस्तों इसमें विजेता जो टीम थी रियल मैड्रिड एफसी थी, याद रखिएगा। और संस्करण जो था यह उन्नीसवां संस्करण था, याद रखिएगा सभी लोग, उन्नीसवां संस्करण था आपका। क्वेश्चन आपका ग्रीष्मकालीन ओलंपिक और पैरालंपिक खेलों 2024 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो दोस्तों इसकी मेजबानी जो शहर करने वाला वह शहर आपका पेरिस का जो है फ्रांस का पेरिस शहर है, याद रखिएगा। चलिए इस क्वेश्चन का जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपका ये तैंतीसवां संस्करण था। चौंतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो है 2028 जो है लॉस एंजल्स यूएसए में रहेगा और पैंतीसवां जो था ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2032 में जो है ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में रहेगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, फुटबॉल टूर्नामेंट पुरुष फीफा विश्व कप 2026 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो दोस्तों ये जो आयोजित किया जाएगा वह आपका अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा, ये तीनों जगहों पे आयोजित किया जाएगा। इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D correct answer हो जाएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा। 2023 में FISU world university games का जो है गेम कहाँ आयोजन किया जाएगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, जो है चेंगदू आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा चीन, बिल्कुल करेक्ट आंसर चीन। चलिए इसको इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है आपके पदक तालिका में जो स्थान भारत का था वह सातवां स्थान था, जिसमें कुल पदक जो थे 26 पदक थे, जिसमें 11 गोल्ड थे, 5 सिल्वर के थे और 10 ब्रॉन्ज के थे। पहला स्थान जो था इसमें चीन का था और कुल पदक जो जीता था वह आपका कितना जीता था, एक सौ अठहत्तर पदक, जिसमें 103 गोल्ड के थे और 4 सिल्वर थे और 35 ब्रॉन्ज के थे, याद रखिएगा सभी लोग। क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी का, महिला हॉकी टूर्नामेंट जो है टोर्नियो डेल कैंटेरियो 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है आप सभी को बता दिया जाए, इसका आयोजन स्पेन में हुआ है, सभी लोग याद रखिएगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन है दोस्तों 2023 में प्रो पंजा लीग का पहला जो है संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? तो दोस्तों हुआ है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा नई दिल्ली, आप लोग याद रखिएगा। स्टार मार्क जरूर आप लोग इसे लगा लीजिएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा आप लोग, आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2021-23 का फाइनल मैच कहाँ आयोजित हुआ है? तो दोस्तों इस मैच का जो फाइनल मैच का आयोजन हुआ है वह कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो दोस्तों वह आपका द ओवल लंदन में हुआ है, याद रखिएगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इस, इसको भी आप लोग स्टार मार्क जरूर लगा लीजिएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो इसमें की जो विजेता टीम रही है कोच्चि केड़ी रही है। इसकी जो थीम की बात कर लें, आपकी किस्मत आपके हाथ में, योर फैट योर हैंड्स, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो जाएंगे। क्वेश्चन है दोस्तों, इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप 2023 की मेजबानी किस शहर ने की है? तो दोस्तों इसकी मेजबानी जिस शहर ने की है वह शहर आपका कौन सा है? भुवनेश्वर, जो कि कहाँ पर स्थित है? वह भारत में स्थित है, याद रखिएगा सभी लोग। चलिए इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे।
नेक्स्ट पॉइंट्स है इसमें से दोस्तों, तो इसमें विजेता जो टीम रही है वह कौन सी रही है, भारत रही है। और संस्करण जो था वह तीसरा संस्करण था, याद रखिएगा। पहला संस्करण मुंबई में खेला गया था 2018 में और दूसरा संस्करण अहमदाबाद 2019 में, आप लोग याद रखिएगा। विजेता टीम कौन थी, आप लोग याद रखिएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा, भवानी देवी कहाँ पर आयोजित एशियाई जो है तलवारबाजी चैंपियनशिप 2023 में कांस्य पदक जीतने वाली पहली भारतीय तलवारबाज बनी है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आप सभी को बता दिया जाए, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बुक्सी, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि कहाँ पर स्थित है, यह चीन में स्थित है, याद रखिएगा सभी लोग, बुक्सी चीन में स्थित है। क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी का, डब्ल्यू एस एफ स्क्वैश विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन आप सभी का चेन्नई भारत में हुआ है, याद रखिएगा सभी लोग। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो दोस्तों इसमें मिस्र ने फाइनल में मलेशिया को दो एक रन से हराकर डब्ल्यू एस एफ स्क्वैश जो है स्क्वैश विश्व कप जीता, याद रखिएगा सभी लोग। क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी का, विश्व की सबसे तेज motor bike race Moto GP 2023 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा, भारतीय राज्य कौन सा करेगा? तो दोस्तों इसकी मेजबानी जो भारतीय राज्य करने वाला है वह राज्य आपका कौन सा है, उत्तर प्रदेश है, याद रखिएगा सभी लोग। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप लोग स्टार मार्क जरूर लगा लीजिएगा। क्वेश्चन है आप सभी का, एशियाई युवा और जूनियर जो है भारोत्तोलन चैंपियनशिप का 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है आप सभी को बता दिया जाए वह नोएडा भारत में हुआ है, सभी लोग याद रखिएगा, नोएडा भारत आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। चलिए इस क्वेश्चन का जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है आप सभी के, भारतीय भारोत्तोलन टीम ने इस प्रतियोगिता में कुछ कुल जो है बयालीस पदक जीते और भारत की पदक तालिका में जूनियर भारोत्तोलकों द्वारा जीते गए पंद्रह पदक और युवकों भारोत्तोलकों के द्वारा जीते गए जो है सत्ताईस पदक शामिल हैं, याद रखिएगा सभी लोग। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो है पॉइंट्स भी हैं आप सभी के। क्वेश्चन है, विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 कहाँ आयोजन हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है आप सभी को बता दिया जाए वह आपका जो है बर्लिन जर्मनी में हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, याद रखिएगा सभी लोग, करेक्ट आंसर आपका डी होगा। क्वेश्चन है, अंडर 17 विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है आप सभी को बता दिया जाए ऑप्शन नंबर सी इस्तांबुल जो कि है तुर्की में हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसी क्रम में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा। क्रिकेट टूर्नामेंट एशेज सीरीज 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है आपका इंग्लैंड में हुआ है, याद रखिएगा इंग्लैंड आपका बिल्कुल correct answer option number B होगा।
तो दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। और आप लोगों को बता दिया जाए कि वीडियो आपके लिए बहुत ही मेहनत से बनाई जाती है, तो प्लीज़ आप लोग अपना रिस्पॉन्स देके जो है हमारा सपोर्ट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो दोस्तों इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट जो था, इसका संस्करण जो था तिहत्तरवां संस्करण था, याद रखिएगा सभी लोग। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा, यू ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है आप सभी को बता दिया जाए वह अम्मान जॉर्डन में हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए जूनियर एशियाई जूडो चैंपियनशिप 2023 कहाँ आयोजन हुआ है? दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है वह आप सभी को बता दिया जाए मकाऊ चीन में हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो दोस्तों इसकी विजेता टीम जो रही है वह पाकिस्तान रही है, याद रखिएगा। क्वेश्चन है पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है वह आपका प्लेजेंट चेक गणराज्य में हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी का, भारतीय सर्फ टीम ने कहां पर आयोजित एशियाई जो है सर्फिंग चैंपियनशिप 2023 में पहली बार कांस्य पदक जीता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, मालदीव आपका करेक्ट आंसर होगा। आईएसएफ जो है साठ गन विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ आप सभी को बता दिए जाए वह आपका लोनाटो इटली में हुआ है, याद रखिएगा लोनाटो इटली, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी का, सुपर जो है ग्रैंड मास्टर शतरंज टूर्नामेंट 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन आप सभी को बता दिया जाए, इसका आयोजन जो हुआ है वह आपका कहाँ पर हुआ है? वह आपका हंगरी में हुआ है, याद रखिएगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो विजेता जो टीम रही आर जो है प्राग जो है नानंदा भारत रही है, याद रखिएगा सभी लोग। तो दोस्तों यदि आप लोग इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो आप लोग हमें टेलीग्राम पे सर्च करिए R K Y technique, R K Y technique आप लोग सर्च करके हमें ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए, और आप लोगों को कम्युनिटी पोस्ट में भी जो है इस पीडीएफ की लिंक मिल जाएगी, तो आप लोग वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। क्वेश्चन है दोस्तों, वर्ष 2023 में टाटा आईपीएल का सोलहवां संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? दोस्तों इसका सोलहवां संस्करण जो आयोजित हुआ है वह आपका भारत में हुआ है, याद रखिएगा सभी लोग।
इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो दोस्तों टाटा आईपीएल 2023 की विजेता जो टीम रही है वह चेन्नई सुपर किंग रही है, याद रखिएगा चेन्नई सुपर किंग। और टाटा आईपीएल 2022 की विजेता टीम जो रही है गुजरात टाइटंस रही है, जो कि इसमें पंद्रहवां संस्करण में खेला गया था। और आईपीएल का पहला संस्करण 2008 में जो है राजस्थान के रॉयल्स राजस्थान रॉयल्स विजेता टीम रही है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा, पहली इंडियन प्रीमियर हैंडबॉल लीग 2023 कहाँ आयोजित हुई है? तो दोस्तों ये जो आयोजित हुई है वह आपका याद रखिएगा जयपुर में आयोजित हुआ है, याद रखिएगा सभी लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, विश्व जो है बधिर युवा बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है वह आपका ब्राजील में हुआ है, याद रखिएगा कहाँ पर हुआ है, इसका आयोजन ब्राजील में हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन है विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन आपका आयरलैंड में हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन है दोस्तों इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है इसमें भारत का जो स्थान रहा है वह दूसरा स्थान रहा। कुल पदक जो जीता है इन्होंने ग्यारह पदक जीता, जिसमें सोलह जो सॉरी सिक्स जो है स्वर्ण के थे, एक रजत पदक था और चार कांस्य के पदक थे। और पहला स्थान जो था इसमें दक्षिण कोरिया का था और इसमें जो कुल पदक की बात कर लें तो कुल ग्यारह पदक थे, जिसमें छह स्वर्ण थे, चार जो है रजत, एक आपका कांस्य पदक था, याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी आप लोग स्टार मार्क लगा लीजिएगा। क्वेश्चन है बैडमिंटन टूर्नामेंट तेरह तेरहवां जो है सुधीर रमन कप 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन आपका बता दिया जाए वह आपका चीन में हुआ है, याद रखिएगा सभी लोग, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, तेईसवीं हॉकी इंडियन जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है आप सभी को बता दिया जाए वह आपका राउरकेला उड़ीसा में हुआ है, याद रखिएगा सभी लोग, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो इसकी विजेता जो टीम रही है वह आपकी मध्य प्रदेश रही है, याद रखिएगा कौन सी रही है, मध्य प्रदेश इसकी विजेता टीम रही है, याद रखिएगा सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, फीफा पुरुष बास्केटबॉल विश्व कप 2027 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो दोस्तों इसकी मेजबानी जो देश करने वाला है वह देश आपका कतर है, याद रखिएगा आप लोग, कतर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो इसका संस्करण जो था बीसवां संस्करण था, उन्नीसवां संस्करण 2023 में इंडोनेशिया, जापान और फिलीपींस के बीच हुआ था। चलिए खेलो इंडिया यूथ गेम 2023 की मेजबानी जो है किस राज्य ने की है? तो इसकी मेजबानी जिस राज्य ने की है वह राज्य आपका एमपी है, यानी मध्य प्रदेश है, याद रखिएगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो पदक तालिका में जो पहला स्थान था वह महाराष्ट्र का था। संस्करण जो होने वाला तो पांचवा संस्करण था। शुभंकर जो थे आशा और मोगली थे। स्मार्ट मसाल जो था अमरकंटक था। और चौथा संस्करण जो था 2021-22 में पंचकुला हरियाणा और पहला स्थान जो था इसका हरियाणा का ही था, याद रखिएगा सभी लोग। क्वेश्चन आप सभी का 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 कहाँ आयोजित हुए हैं? तो दोस्तों ये जो आयोजित हुए हैं आप सभी को बता दिए जाए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अहमदाबाद के गुजरात में हुआ, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो पहला स्थान जो रहा वो इसका सर्विसेज का रहा, जिसमें उन्होंने क्या किए थे 128 पदक जीते, जिसमें इकसठ गोल्ड थे, 35 सिल्वर थे और 32 ब्रॉन्ज के थे। शुभंकर जो थे सवस थे और थीम जो थी सेलिब्रेटिंग यूनिटी थॉट स्पोर्ट आपका करेक्ट जो है इसकी थीम थी, याद रखिएगा। क्वेश्चन है एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2022 कहाँ आयोजित हुए हैं? दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है आप सभी को बता दिया जाए यह दक्षिण कोरिया में हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। क्वेश्चन है दोस्तों आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? तो दोस्तों यह जो आयोजित हुआ है आप सभी को बता दिया जाए यह मेरे प्यारे दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सूहल जर्मनी में हुआ है, याद रखिएगा सूहल जर्मनी में आपका correct answer option number C correct हो जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो दोस्तों पदक तालिका में पहला स्थान जो था यह भारत का था, जिसमें कुल पदक थे पंद्रह पंद्रह थे, जिसमें छह गोल्ड थे, छह सिल्वर थे और आपके तीन ब्रॉन्ज के थे, याद रखिएगा सभी लोग। क्वेश्चन है महिला प्रीमियम लीग 2023 डब्ल्यूपीएल 2023 के पहले संस्करण का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका संस्करण का जो आयोजन हुआ वह आपका कहाँ पर हुआ है? मुंबई में हुआ है, जो कि भारत में स्थित है, याद रखिएगा सभी लोग। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो दोस्तों विजेता टीम जो रही है मुंबई इंडियंस रही है और संस्करण की बात कर लें तो पहला जो है संस्करण था शुभंकर जो थे शक्ति जी थे, याद रखिएगा सभी लोग। क्वेश्चन है दोस्तों football tournament English Premier League जो है 2022-23 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है आप सभी को बता दिया जाए वह आपका इंग्लैंड में हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन है एशियाई अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 का आयोजित जो हुई है वह कहाँ पर हुई है? तो दोस्तों यह जो आयोजित हुई है आप सभी को बता दिया जाए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेडेलिन जो है जो है कोलंबिया में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। सभी लोग स्टार मार्क इसको जरूर लगाएंगे क्योंकि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा, आईसीसी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2023 का कहाँ आयोजित हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ आप सभी को बता दिए जाए यह आपका दक्षिण अफ्रीका में हुआ है, याद रखिएगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो दोस्तों इस टूर्नामेंट में जो है हरम हरमनप्रीत कौर भारतीय महिला टीम की कप्तान थी और विजेता जो टीम थी वह ऑस्ट्रेलिया थी। संस्करण जो था आठवां था और सातवां संस्करण न्यूजीलैंड और में खेला गया था, जो कि विजेता टीम थी वह ऑस्ट्रेलिया ही थी, याद रखिएगा। और नौवां संस्करण 2024 में बांग्लादेश में खेला जाएगा, याद रखिएगा। क्वेश्चन है आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 कहाँ आयोजन का आयोजन कहाँ आयोजित हुआ? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली, आपका भारत में है, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो दोस्तों पदक तालिका में पहला स्थान किसका था? भारत का था। संस्करण जो था तेरहवां था। बारहवां संस्करण जो था आपका वह 2022 का था, वह जो इसका था इस्तांबुल तुर्की था आपका करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन दोस्तों आईएसएसएफ निशानेबाजी विश्व कप 2000 यहाँ पर दो हज़ार उनतीस रहे, सॉरी 2023 रहेगा यहाँ पर शायद, एक बार आप लोग देख लीजिएगा 2023 कहाँ आयोजित होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका भोपाल भारत में होगा, याद रखिएगा भोपाल भारत आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो दोस्तों पदक तालिका में जो भारत का स्थान था वह दूसरा जो स्थान था और पहला स्थान किसका था वह चीन का था, याद रखिएगा सभी लोग। क्वेश्चन है एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका आयोजन जो हुआ है आप सभी को बता दिया जाए वह आपका आप कहाँ पर हुआ है? भुवनेश्वर में। आपका correct answer option number A correct हो जाएगा, जो कि उड़ीसा में स्थित है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लें तो दोस्तों इसमें विजेता जो टीम रही है जर्मनी रही है। संस्करण जो रहा था वह पंद्रहवां संस्करण था, शुभ शुभंकर जो थे वो थे और सोलहवां संस्करण 2026 में बेल्जियम नीदरलैंड में होगा, याद रखिएगा। क्वेश्चन है फुटबॉल टूर्नामेंट फीफा विश्व कप 2022 कहाँ आयोजित हुआ है? तो दोस्तों ये जो आयोजित हुआ है आप सभी को बता दिया जाए ये कतर में आयोजित हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस क्वेश्चन में हमने 60 प्लस मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस कवर कराए हैं। तो आप लोगों को यह वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलें और कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट जरूर लिख के बताएं कि आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक्स पे चाहिए। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, हम्बल रिक्वेस्ट आप सभी से।